हेलो गाइस तो मैं लेकर आ गई हूँ आप लोगों के लिए एक न्यू chinese drama. तो ड्रामा के स्टार्टिंग में हम हमारी फीमेल लीड जाओ को देखते हैं। उसके डैड ने उसकी मैरिज ली नाम के एक बिजनेसमैन के साथ फिक्स कर दी थी, पर वो ये मैरिज नहीं करना चाहती है और इमेजिन कर रही थी कि वो कैसा दिखता होगा, और वो ये इमेजिन करके ही डर जाती है। असल में वो एक रेस्टोरेंट में जॉब के लिए इंटरव्यू देने आई थी, क्योंकि उसने अपने डैड से बेट लगाई थी कि अगर उसने टेन मिलियन इनकम कर लिया तो वो उस ली से मैरिज नहीं करेगी। और फिर वही हमारा मेल लीड ली को दिखा जाता है और वो भी ये मैरिज नहीं करना चाहता, इसलिए वो अपने लिए एक फेक गर्लफ्रेंड ढूंढ रहा है ताकि वो इस मैरिज को आसानी से कैंसिल कर सके। तभी जब मिस्टेक में वहाँ अपनी जॉब की इंटरव्यू देने के लिए पहुँच जाती है और दोनों एक दूसरे को देखकर पहचान नहीं पाते क्योंकि उन्होंने पहले एक दूसरे को नहीं देखा था। पर ली तो वहाँ पर अपनी फेक गर्लफ्रेंड के लिए इंटरव्यू ले रहा था और वो उसी हिसाब से इंटरव्यू लेता है और पूछता है कि तुम्हारे मैरिज को लेकर क्या प्लान्स हैं। ये सुनकर वो थोड़ा सा हैरान हो जाती है कि सीईओ के असिस्टेंट की जॉब में मेरी मैरिज का क्या लेना देना है, और फिर बताती है कि उसे लव में कोई इंटरेस्ट नहीं है, उसे बस पैसा कमाना है। तो वो कहता है अच्छी बात है, मुझे वर्क के बीच में कोई अननेसेसरी प्रॉब्लम नहीं चाहिए। और कहता है क्या तुम कुछ कहना चाहती हो? तो वो कहती है क्या मेरी मंथली सैलरी थोड़ा हायर हो सकता है क्योंकि मुझे थोड़ा पैसों की जरूरत है। तो ली हैरान होकर कहता है मंथली सैलरी पर ये तो वन टाइम डील है। तभी जाओ को लगता है कि शायद वो एनुअल बेसिस पर देगा। ली कहता है हाँ तुम ऐसा समझ सकती हो। और इवेंट खत्म होने के बाद एक उंगली दिखाकर कहता है इतना मिलेगा। जाओ को लग रहा था कि वो एक मिलियन कह रहा है, पर असिस्टेंट बताता है कि वो टेन मिलियन बोल रहा है। ये सुनकर तो वो बहुत ही खुश हो जाती है और कहने लगती है कि मैं बहुत अच्छे से काम करूंगी और आपके लिए जान भी दे सकती हूँ। पर ली मना करते हुए कहता है कि मुझे तुम्हारी जान नहीं चाहिए और उसे फेक गर्लफ्रेंड के कॉन्ट्रैक्ट पेपर पर साइन करने के लिए देता है। वो तो इतना खुश थी कि बिना पढ़े ही कॉन्ट्रैक्ट पेपर पर साइन कर देती है। उसके बाद वो लोग वहाँ से चले जाते हैं और फिर जैसे ही जाओ कॉन्ट्रैक्ट पेपर देखती है तभी उसे पता चलता है कि ये कोई जॉब एग्रीमेंट नहीं है बल्कि फेक गर्लफ्रेंड के कॉन्ट्रैक्ट पेपर है और उससे बहुत बड़ी मिस्टेक हो गई है। वही असिस्टेंट से इससे पूछता है कि आपने सही पर्सन को तो चूज किया है, तो वो कहता है तुमने देखा नहीं कि ये पैसों की कितनी ग्रीडी है, ऐसा ही कोई पर्सन मेरा काम कर सकता है। इतने में वो वहाँ भागते हुए आती है और उन्हें कहती है कि मुझे अपना कॉन्ट्रैक्ट टर्मिनेट करना है, मुझसे मिस्टेक हो गई है कहकर वो कुछ कहने ही वाली थी कि असिस्टेंट कहता है क्या तुमने कॉन्ट्रैक्ट पेपर देखा नहीं, कॉन्ट्रैक्ट में साफ लिखा है कि अगर तुमने टर्मिनेट किया तो तुम्हें टेन टाइम्स ज्यादा कंपनसेशन पे करना होगा। ये सुनकर तो वो शॉक्ड हो जाती है कि मैं हंड्रेड मिलियन कहाँ से लेकर आऊंगी और वो तुरंत पलट जाती है कि मैं तो बस यहाँ आप लोगों को सी ऑफ करने आई थी। और फिर वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। उसके बाद जब अपने घर जाती है तो उसके डैड पूछते हैं तुम तो पैसा कमाने गई थी ना, क्या हुआ उसका, इतना भी इजी नहीं है टेन मिलियन कमाना। वो कहती है मुझे पैसा कमाना आता है। तो डैड पूछते हैं तुम्हें क्या प्रॉब्लम है अंकल ली के सन से मैरिज करने की, तो वो कहती है कि वो बस अपने फैमिली बिजनेस संभाल रहा है, उसके अलावा वो कुछ भी नहीं है। तो डैड बताते हैं कि ऐसा नहीं है, उसके अंडर कंपनी थ्री टाइम्स ज्यादा प्रोग्रेस कर रहा है। फिर भी वो उससे मैरिज करने से मना करती है और बताती है कि उसे एक हाई पेइंग वाला जॉब मिल गया है। ये सुनकर डैड शॉक्ड हो जाते हैं और वो एग्रीमेंट पेपर देखने वाले थे कि ऐसा कौन सा जॉब है जो इतना हाई सैलरी दे रहा है। पर जाओ उन्हें ये सोचकर रोक देती है कि अगर उन्हें पता चला कि मैं पैसे कमाने के लिए किसी की फेक गर्लफ्रेंड होने का प्रिटेंड कर रही हूँ तो पता नहीं क्या होगा। और फाइल वापस लेते हुए कहती है आप चाहते हैं कि मैं मैरिज कर लूँ, अगर इसके लिए आपने मेरी जॉब में कोई मेस क्रिएट कर दिया तो।
डैड उस पर गुस्सा करने लगते हैं कि तुम मुझे ऐसी पर्सन समझती हो, मैं तो बस यही देखना चाहता था कहीं तुम्हारा बॉस कोई क्रिमिनल तो नहीं है। तो वो समझाती है कि ऐसी कोई बात नहीं है और वो अपनी बॉस की बहुत ज्यादा तारीफ करती है कि वो बहुत अच्छा है। डैड थोड़ा रिलैक्स हो ही रहे थे कि जाओ बताती है कंपनी में डोमेट्री अरेंजमेंट है, इसलिए मुझे घर से मूव आउट करना होगा, कहकर वहाँ से भाग जाती है। और पीछे से डैड गुस्सा कर रहे थे कि तुम कभी नहीं सुधरने वाली। तभी मेट कहती है यंग लेडी अभी यंग है, उन्हें थोड़ा सा टाइम दीजिए, बाद में वो आपको समझ जाएंगी। तो डैड भी मान जाते हैं। दूसरे सेट ली को दिखा जाता है जिसे उसके डैड फोन करके डांट रहे थे कि मैं तुम्हें इतने देर से कॉल कर रहा हूँ, तुम रिसीव क्यों नहीं कर रहे थे। और कहते हैं जियांग फैमिली एक अच्छी फैमिली है, मैं उनके बारे में सब कुछ जानता हूँ, तुम जियांग फैमिली में क्यों नहीं मैरिज करना चाहते। पर वो कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं दे रहा था। तो डैड उस पर गुस्सा करते हैं कि तुम्हें किसी भी कीमत पर मैरिज करना ही होगा और बताते हैं कि कल हम दोनों फैमिलीज मिलने वाले हैं तो तुम्हें भी आना होगा। तो बताता है कि मेरी एक गर्लफ्रेंड है इसलिए मैं मैरिज नहीं करना चाहता। पर डैड को भरोसा नहीं होता और वो कहते हैं तुम मुझे फूल बना रहे हो, तुम तो हमेशा घर से कंपनी और कंपनी से घर आते हो, इतने में तुम्हारी गर्लफ्रेंड कहाँ से बनेगी। तभी वहाँ पर जाओ अपने सामान के साथ आ जाती है। उसे देखकर ली कहता है डैड आपको भरोसा नहीं हो रहा है ना, तो ठीक है अपने फ्यूचर डॉटर इन लॉ से बात कर लीजिए कहकर जाओ को फोन दे देता है और इशारों में बताता है कि उसे एक्टिंग करना है, तो वो भी एक्टिंग करने लगती है। और फिर ली कहता है अब तो आपको भरोसा हो गया है ना, पर फिर भी डैड को भरोसा नहीं हो रहा था और वो कहते हैं तुमने जरूर किसी को ढूंढा है मुझे फूल बनाने के लिए, और वो उसे किसी भी कीमत पर फैमिली लंच पर आने के लिए कहते हैं। उसके बाद जाओ कहती है मैंने अच्छा एक्टिंग किया ना, तो वो बताता है कि कल सबसे इम्पोर्टेंट काम है। तो जाओ कहती है कि मैं रेडी हूँ। तभी ली उसे अपने क्लोज बुलाता है और बताता है कि कल तुम मेरे साथ मेरे पेरेंट्स से मिलने चलोगी। ये सुनकर तो वो शॉक्ड हो जाती है और कहने लगती है कि ये सही नहीं है। तो ली उसे वहाँ से जाने के लिए कहती है, पर जाओ टेन मिलियन के लिए और ली से अपना मैरिज तोड़ने के लिए मान जाती है। और फिर नेक्स्ट डे दिखाया जाता है जैसे ही जाओ फ्रेशन अप होने के लिए बाथरूम में जाती है तो ली पहले से ही अंदर था और ये देखकर वो शॉक्ड हो जाती है और फिर जल्दी से दूर कर कहती है कि आपके पास तो इतना बड़ा विला है, तो फिर आप लिविंग रूम के बाथरूम में शावर लेने क्यों आए हैं। और फिर ली बताता है कि मेरे रूम के बाथरूम का लाइट खराब हो गया है और उसके क्लोज होकर कहता है कि ये घर मेरा है, तो यहाँ के बाथरूम को यूज करने से पहले क्या मुझे तुम्हारा परमिशन की जरूरत होगा। तो मना करती है कि ऐसी बात नहीं है और फिर उसे कपड़े पहनने के लिए कहती है। तो ली जाते जाते कहता है कि बाथरूम में आने से पहले नॉक नहीं कर सकती थी। तो वो कहती है कि मेरे घर में मेरा प्राइवेट बाथरूम था इसलिए मुझे नॉक करने की आदत नहीं है। पर ली उसे नॉक करने की आदत डालने के लिए कहता है तो मान जाती है और उसे अच्छे से देखकर कहती है आप तो रिच हो, यंग हो और बैचलर भी, तो फिर आप एक फेक गर्लफ्रेंड क्यों ढूंढ रहे हो। और यहाँ पर ये पार्ट खत्म हो जाता है।